गाइज अगर आपके पास भी SBI का सिंपल सेव क्रेडिट कार्ड है या अगर आप लेने वाले हैं तो आप सबके लिए बता दूं कि इस का वीडियो में मैं बताऊंगा, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं किस तरीके से SBI simple save credit card में हाइडिंग चार्ज होता है, इसका क्या बेनिफिट होगा, आप सबको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, ये भी हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो जरूर इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, वीडियो पसंद आएगा जरूर वीडियो को लाइक और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि आप सबके लिए मैं ऐसे ही बैंक फाइनेंस के रिलेटेड वीडियो लेकर आता रहता हूँ, तो जरूर चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। गाइस सबसे पहले हम बताना चाहता हूँ SBI का सिंपल सेव क्रेडिट कार्ड में एनुअल चार्ज के बारे में, जो कि बता दूं कि एनुअल चार्ज आपको टोटल एक साल के जो लगता है चार सौ निन्यानवे रुपया लगता है। ये आपको फर्स्ट ईयर जब आप लेते हैं तो लास्ट यानी ईयर के लास्ट में जाकर आपको चार सौ निन्यानवे रुपया आपको पे करना पड़ेगा। उसके बाद री एनुअल यानी जब दोबारा भी आपको फर्स्ट सेकेंड ईयर जब आप फिर से यूज करना चाहेंगे इस क्रेडिट कार्ड को, तो उस उस टाइम भी आपको टोटल चार सौ निन्यानवे रुपया देना पड़ेगा। लेकिन टोटल आप बोलेंगे तो हर ईयर देना पड़ेगा, तो जी हाँ, आपको प्रत्येक साल ही आपको चार सौ निन्यानवे रुपया करके आपको प्रति साल देना पड़ेगा। उसके बाद हम बता दें कि चलो पैसा तो देना पड़ेगा, ये तो अलग बात है, बट इसका बेनिफिट क्या है? बेनिफिट भी तो कुछ बेनिफिट भी तो कुछ हम सबको मिलना चाहिए। जब हम सब इस पे यूज करेंगे, इतना चार्ज इसको हम पे करेंगे प्रति साल, तो कुछ तो कुछ तो हमको बेनिफिट मिलना चाहिए। तो देखिए बेनिफिट आपको मिलेगा इसमें क्या कि जब भी आप इसमें देखिए ये क्रेडिट कार्ड जब आप सौ रुपया भी स्पेंड करेंगे ना, चाहे आप कहीं भी यूज कीजिए, जैसे कि मूवी में या डिनिंग में या कहीं कहीं भी अगर आप सौ रुपया भी यूज करते हैं ऑनलाइन पे खास तौर पे, तो उसके ऊपर आपको टोटल टेन एक्स रिवॉर्ड पॉइंट आपको इधर देखने को मिलेगा। ये सब भी आप सबके लिए बेस्ट है खास तौर पे, क्योंकि हर एक क्रेडिट कार्ड में अलग अलग रिवॉर्ड पॉइंट मिलता है, बट इस क्रेडिट कार्ड में आपको पूरे एक सौ रुपया भी अगर आप स्पेंड करते हैं तो उसके ऊपर आपको पूरे टेन एक्स रिवॉर्ड पॉइंट मिल जाता है। उसके बाद बता दूं कि ये क्रेडिट कार्ड में एक और बेनिफिट क्या मिलता है वो आपके सामने है। और तो और आपको ये जो SBI credit card है ये इंटरनेशनल भी एक्सेप्टेड है, क्योंकि हर एक कार्ड इंटरनेशनल एक्सेप्टेड नहीं होता है, जो कि होता है सिर्फ और सिर्फ डोमेस्टिक होता है। बट ये जो क्रेडिट कार्ड है आप सबके लिए इंटरनेशनल भी एक्सेप्टेड है, आप कहीं भी जाके इस क्रेडिट कार्ड को भी यूज यानी इंडिया से बाहर भी आप इसको यूज कर सकते हैं। उसके बाद बता दूं कि फ्यूल के लेके फ्यूल में भी आप सबको जब भी आप इस क्रेडिट कार्ड से फ्यूल भरवाएंगे तो इसके ऊपर भी आप सबको पूरे एक परसेंट के हिसाब से इसका जो है कैशबैक आपको देखने को मिलेगा। ट्रांजैक्शन अमाउंट जो होना चाहिए कम से कम आपको पाँच सौ से लेके तीन हज़ार के बीच में होना चाहिए। अगर आप इससे कम रहेगा तो आपको जो है ये कैशबैक आपको नहीं देखने को मिलेगा। बट अगर आप जैसे कि मान लीजिए पाँच सौ से अगर आपके तीन हज़ार के बीच में रहेगा तो आप सबको जो जो भी है इसका बेनिफिट आपको ज़रूर ही मिलेगा। उसके बाद हम बता दें कि ओवर एनुअल यानी अगर आप चाहते हैं कि जो मेरा चार सौ निन्यानवे रुपया प्रति साल हमको जो लगता है एनुअल फ़ी वो माफ़ कर दिया जाए, तो इसके लिए आपको एक काम करना पड़ेगा। पूरे एक साल के अंदर अंदर आपको टोटल एक लाख रुपया को स्पेंड करना पड़ेगा, यानी यूज करना पड़ेगा। अगर आप एक लाख रुपया यूज कर लेंगे तो ये जो आपको चार सौ निन्यानवे रुपया एनुअल फ़ी रखा गया है वो आपको माफ़ कर दिया जाएगा। फिर आपसे एक भी रुपया का भी सर्विस चार्ज नहीं लिया जाएगा। ये आपके लिए बेस्ट है। तो गाइस अगर आप सभी यूज करना चाहते हैं ये क्रेडिट कार्ड को तो आप सभी यूज कर सकते हैं। उसके बाद बता दूं कि इसमें एक और आपको बेनिफिट क्या मिलेगा वो आपको बता देता हूं। पहले गाइस बता दूं कि जब आपके पास ये क्रेडिट कार्ड आता है तो अगर आप 30 दिन के अंदर अंदर आप किसी भी एटीएम से जाके पर्सनली SBI के किसी भी एटीएम से जाके जब मनी विड्रॉ करेंगे, सिर्फ आप बोलेंगे ये तो क्रेडिट कार्ड है, ये तो एटीएम से मनी विड्रॉ नहीं होगा, पर बता दूं कि SBI क्रेडिट कार्ड में ऐसा फैसिलिटी ही दिया गया है, जब आप एटीएम से जाके जब मनी विड्रॉ करेंगे तीस दिन के अंदर अंदर आपको टोटल एक सौ रुपया का कैशबैक देखने को मिलेगा, जो कि welcome offer के तहत मिलता है। ये सब भी आप सब इसका जो है लाभ उठा सकते हैं। जब भी आप लेंगे ये क्रेडिट कार्ड तो जरूर जाके SBI से एक बार मनी विड्रॉ कर लेंगे तो आप सबको ये बेनिफिट मिल जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि अगर आपके नाम से ये SBI का क्रेडिट कार्ड बना हुआ है, अगर आप चाहते हैं कि यही क्रेडिट कार्ड के बेसिस के ऊपर हमारे फैमिली में किसी और को भी एक बन जाए क्रेडिट कार्ड, तो आप सब वो भी बनवा सकते हैं। बशर्ते जो भी आपका काम होगा आपके ये क्रेडिट कार्ड के बेसिस पे होता है। बशर्ते आप अपने फैमिली में किसी का भी अपने नाम से बनवा कर देंगे कार्ड, तो उम्र कम से कम उनका जो होना चाहिए अठारह साल से एबव होना चाहिए, तो ही जाकर आपसे उसको कार्ड बनवा के दे सकते हैं। ठीक है, ये भी आप सबके लिए बेनिफिट रहेगा। कैश विड्रॉ बता दूं कि कैश विड्रॉ भी आप कर सकते हैं। ये भी अगर आपके पास जैसे कि मास्टर या वीज़ा का कार्ड रहेगा तो आप सब किसी भी एटीएम से जाकर भी मनी विड्रॉ कर सकते हैं, इसके ऊपर भी आप सबको बेनिफिट दिया जाएगा। और साथ में utility bill payment facility use करना चाहते हैं तो वो भी आप सब यूज कर सकते हैं, वो भी इसमें आपको सुविधा दिया गया है। अगर आपके पास SBI credit card का छोड़ के कोई और क्रेडिट कार्ड है तो ये क्रेडिट कार्ड में जो भी लिमिट आपको मिला रहेगा इसका लिमिट भी आप सब किसी दूसरे क्रेडिट कार्ड में ट्रांसफ़र कर सकते हैं, यानी अपने ये क्रेडिट कार्ड से किसी और क्रेडिट कार्ड का बिल पेमेंट भी कर सकते हैं। इसके ऊपर आपको टोटल जो इंटरेस्टेड बताया गया है पूरे लो रहेगा, यानी सबसे कम चार्ज में आप सब अपना बैलेंस को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। ये भी आप सबके लिए बेस्ट दिया गया है जो कि SBI क्रेडिट कार्ड में दिया गया है। साथ में इस जो भी अमाउंट आप ट्रांसफ़र करेंगे इस ट्रांसफ़र के ऊपर आपको ये आप ईएमआई में भी कन्वर्ट करवा सकते हैं, यानी आप लोन भी करवा सकते हैं। जो भी अमाउंट आप ट्रांसफ़र करेंगे दूसरे क्रेडिट कार्ड में उसी अमाउंट को आप सब ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और साथ में अगर आप चाहते हैं कि ये बैलेंस मैं अपने सेविंग अकाउंट में ट्रांसफ़र कर लूँ तो ये भी सुविधा इसमें दिया गया है, बैलेंस ट्रांसफ़र करने का भी और साथ में ईएमआई में कन्वर्ट करने का भी सुविधा आप सबके लिए दिया गया है। साथ में फ्लेक्सी पे का भी एक ऑप्शन आपको दिया गया इस कार्ड में। फ्लेक्सी पे तब काम करता है जब आप कोई बड़ा प्रोडक्ट परचेज कर लिए अपने क्रेडिट कार्ड से, और अगर आप चाहते हैं कि ऑनलाइन इसको मैं ईएमआई में कन्वर्ट करवा दूं तो आपसे ये फ्लेक्सी पे का सहारा लेके अपना क्रेडिट कार्ड का अमाउंट को आप सब ईएमआई में कन्वर्ट करवा सकते हैं।
अगर आपको कैश का बहुत ज़रूरत हो चुका है, अगर आप अपना कैश यानी SBI credit card से अपने बैंक अकाउंट यानी सेविंग अकाउंट में मनी ट्रांसफ़र करना चाहेंगे तो आप सब 48 घंटा के अंदर अंदर जब आप ट्रांसफ़र करेंगे ये प्रोसेस, उसके बाद आपको 48 घंटा के अंदर अंदर ही आपके बैंक अकाउंट में ये मनी भी ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। ये भी आप सबके लिए बेस्ट रहेगा। और तो और एक आपको और ये फैसिलिटी मिलता है इस क्रेडिट कार्ड में, वो मिलता है कार्डलेस पेमेंट, यानी अपने ये क्रेडिट कार्ड के थ्रू किसी भी एमपोस मशीन में टच करके बिना ओटीपी और बिना एम पिन और साथ में स्मार्टफोन से भी अगर आपको एनएफसी इनेबल अगर आपका स्मार्टफोन रहेगा तो अपने स्मार्टफोन को भी टच करके भी पेमेंट कर सकते हैं। ये भी फैसिलिटी इस कार्ड में दिया गया है, तो ये सब भी आप सब यूज कर सकते हैं। तो गाइस बता दूं कि ऑलमोस्ट ये जो क्रेडिट कार्ड है हमारे लिए तो बहुत ही अच्छा है और अच्छा फैसिलिटी भी प्रोवाइड कर रहा है, क्योंकि हम लोग जब बैलेंस की जरूरत पड़ेगा तो हम लोग बैलेंस भी इस कार्ड से यूज कर सकते हैं, या कोई क्रेडिट कार्ड का बिल पेमेंट करना रहेगा तो हम सब क्रेडिट कार्ड का बिल पेमेंट भी कर सकते हैं। तो ये सब तो हम सब के लिए चाहिए ही और ये फैसिलिटी हमको SBI credit card दे भी रहा है। तो अगर आपको यूज करना रहेगा या अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आप सब SBI का ये ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे, इधर अप्लाई का ऑप्शन है, आप इधर से अप्लाई भी कर सकते हैं या आप ब्रांच से भी अप्लाई कर सकते हैं, या अदरवाइज अगर, अगर आपके पास कोई और क्रेडिट कार्ड है तो अपने क्रेडिट कार्ड के बेसिस पे भी आप ये क्रेडिट कार्ड को अप्लाई कर सकते हैं। बशर्ते जो भी चार सौ निन्यानवे रुपये आपको चार्ज लग रहा है इसके ऊपर आपको एक टाइमिंग दिया गया है एक साल का, उसमें आपको एक लाख रुपया का स्पेंड करना है। अगर आप एक लाख स्पेंड कर देते हैं तो आपको ये चार सौ निन्यानवे रुपया जो रखा गया है वो सर्विस चार्ज यानी एनुअल चार्ज वो आपको माफ़ कर दिया जाएगा, फिर आपको इसका सर्विस चार्ज एक भी रुपया नहीं देना पड़ेगा। तो गाइस कुछ इस तरह का इसका हेडिंग चार्ज और कुछ ये फीचर था जो कि मैं आपको इस वीडियो में बताया हूँ। उम्मीद करते हैं आप सबको ये वीडियो पसंद आया होगा। जरूर वीडियो को लाइक कीजिए और इसी तरह के वीडियो देखने के लिए जरूर चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए।